दोस्तों, सर्दियाँ शुरू हो चुकी है तो बहुत से ऐसे पौधे होते हैं सर्दियों में जो डोरमेंसी में चले जाते हैं मतलब जिनकी ग्रोथ रुक जाती है, नहीं तो उनके नई नई पत्तियाँ निकलती है और बिल्कुल रुक जाती है ग्रोथ, नई ब्रांचे व्रांचे सब रुक जाती है। तो बहुत से पौधे होते हैं तो उनमें से एक पौधा है हमारा ये खड़ी पत्ता, जो सर्दियों में डोरमेंसी में चला जाता है दोस्तों। तो इसके ना नई नई पत्तियाँ बनना बंद हो जाती है, ग्रोथ भी रुक जाती है, बहुत कम ग्रोथ होती है। तो मैं आज आपको इसकी केयर के बारे में बताऊंगा, सर्दियों में कैसे केयर करें दोस्तों इसकी, और क्या-क्या खाद डाले और किन-किन बातों का ध्यान रखें, तो वो सब बताऊंगा दोस्तों। वीडियो में एंड तक बने रहना। और दोस्तों आप सभी का मेरे youtube चैनल पर स्वागत है। और बताता हूँ दोस्तों, तो ये दोस्तों ये हमारा खड़ी पत्ते का पौधा है, ये देख सकते हो आप। तो ये दो तीन साल का हो गया है, ये किसी गमले वमले में नहीं लगा, ये ज़मीन पर लगा हुआ है दोस्तों। ये देख सकते हो कितना मोटा हो गया यहाँ से। तो ये मेरे को है ना किसी ने दिया था, छोटा सा इतना सा पौधा दिया था बरसात के टाइम, तो मैंने लगाया, ऐसे ही लगा दिया था, ज़्यादा केयर भी नहीं की थी। तो दोस्तों ये देख के ज़्यादा केयर नहीं की तो बढ़िया चल गया दोस्तों। इसकी ज़्यादा केयर करते हैं तो वो सूख जाते हैं पौधे, ऐसा देखा है मैंने। तो मैं ना आम के पौधे बहुत लगाता हूँ और बढ़िया केयर भी करता हूँ, लेकिन दोस्तों एक दो साल में वो सूख जाते हैं, हमारी तरफ आम चलते नहीं है। तो मैं आज बताऊँगा आपको इसके बारे में, खड़ी पत्ते के बारे में, तो वीडियो में एंड तक बने रहना दोस्तों। तो पहले बात तो दोस्तों इसको सर्दियों में धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये देख सकते हो अभी हमारी इसके धूप आ रही है, छाँव में ये है ना अजीब सा हो जाता है, मतलब पत्तियों की ग्रोथ हो जा रुक जाती है, पत्तियां पीली पड़ने लग जाती है, सिकुड़ी सिकुड़ी हो जाती है। देख सकते हो आप हमारे की इसके भी हो रखी है प्लांट के। तो दोस्तों पहले तो इसमें कम पानी की ज़रूरत होती है, तो ये देख सकते हो आप मेरे अभी इसमें पानी नहीं है। और इसकी निराई गुड़ाई का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, ऐसे समय समय पर निराई गुड़ाई करते रहे। ये देखे अभी नीचे तो गीला ही है दोस्तों, क्योंकि दो तीन दिन हो गए मेरे को पिलाए हुए, तो गमले में तो जल्दी सूख जाता है पानी, लेकिन ज़मीन पर नहीं सूखता दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए, तो ऐसे है ना समय समय पर इसकी निराई गुड़ाई करते रहे दोस्तों। ये देखो तो दोस्तों ये बहुत अच्छा पौधा है दोस्तों, इसको हम दाल में, चावल में, पोयों में, किसी में भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छी खुशबू आती है और हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा पौधा है ये। ये देख सकते हो। तो हम पहले तो नहीं डालते थे, लेकिन दोस्तों जब से हमारे यहाँ पर ये लगा हुआ है, थोड़ा बड़ा हो गया तो फिर ले जाने लगे। जब भी दाल कढ़ी वगैरह बनाते तो उसमें लेके जाते पत्ते, हम भी लेके जाते और आस पड़ोस के भी लेके जाते, क्योंकि ये हमारे खलिहान में लगा हुआ है दोस्तों, तो यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं है, तो सब ले जाते। वैसे भी बहुत बड़ा हो गया, जितना क्योंकि इसको तोड़ेंगे तो उतनी पत्तियाँ निकलेगी। ये देख सकते हो मेरे पौधे की ग्रोथ अभी भी चालू है दोस्तों, ये नई नई पत्तियाँ निकली हुई है और अभी इस पर धूप आ रही है दोस्तों। ये देखिए इसके बीज भी आए हुए हैं, बरसात में भी आए थे दोस्तों, सब जगह से बीज आए थे, सब ब्रांचों से, तो हमने अलग कर दिए दोस्तों, ये देख सकते हो। और जब हम इसको यहाँ से अलग करेंगे ना दोस्तों, तो यहाँ से ही ना नई नई पत्तियाँ निकलेगी, नई नई ब्रांचें निकलेगी, ये देख सकते हो आप, ये देखो। और दोस्तों इसको लगाने का सही समय ना अभी नहीं है, सर्दियों में इसको नहीं लगाते, अगर लगाएंगे तो चल इसको चलने के चांस कम होंगे। बरसात में लगाएंगे तो बहुत जल्दी पौधा चलेगा और ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी दोस्तों। ये देख सकते हो आप मेरे पौधे की ग्रोथ। तो अब मैं बताता हूँ आपको इसमें कौन कौन सी खाद डाले दोस्तों। तो पहली खाद तो है दोस्तों इसमें नीम खली, नीम खली भी डाल सकते हैं या फिर हल्दी भी डाल सकते हैं, दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं। तो नीम खली भी अच्छे सर्दियों में अच्छी होती है, इसमें फंगस नहीं लगेंगे जड़ों में, क्योंकि वह कड़वी होती है, नीम के पत्तों से बनी हुई होती है, नीम के पत्तों निमोली से बनी हुई होती है ना, तो उससे जड़ों में फंगस नहीं लगेंगे दोस्तों, क्योंकि सर्दियों में गीला रहता है मिट्टी में, तो फंगस लगने के चांस ज़्यादा होते हैं, तो नीम खली से फंगस नहीं लगेंगे दोस्तों। मैं तो नीम खली भी नहीं डालता, क्योंकि यहाँ पर हमारे ऊपर है ना, ये देखिए ये नीम का पौधा है, तो इसी के यहाँ पर लगा हुआ है, तो इसकी पत्तियाँ वगैरह जो नीचे गिरती है ना, तो मैं यहाँ पर साइड में लगा देता हूँ, इसमें डाल देता हूँ, तो ये गल के अपने आप जब इसकी निराई गुड़ाई करते हैं तो अंदर जाती है, मिट्टी ऊपर आती है, पत्तियाँ नीचे जाती है, ऐसे गल सड़ के इसी में खाद में बन जाती है, खाद बन जाती है दोस्तों। ये देख सकते हो आप, यहाँ पर बहुत सारे अभी पतझड़ आएगा पेड़ पौधों का, तो पूरे पत्ते गिरेंगे, तो वो सारे इकट्ठे करके हम ऐसे ही डालते तो खाद भी बन जाती है और नीम की नीम खली की ज़रूरत भी नहीं होती पौधों को। और दूसरी खाद है दोस्तों सरसों। तो सरसों की खली होती है, बाज़ार में मिल जाती है। अगर खली नहीं हो तो जो हमारे पास सरसों होती है तो उसको कूट के ऐसे भी डाल सकते हैं दोस्तों। दाने को नहीं डालेंगे, क्योंकि दाने डालेंगे दोस्तों तो वो उग आएंगे और पौधे बन जाएंगे उसके भी, तो इस वजह से दाने नहीं डालेंगे, डायरेक्ट उसको कूट के इसमें मिट्टी में डाल सकते हैं, मिट्टी की निराई गुड़ाई करके, या फिर बाज़ार से नीम व सरसों खली खरीद के उसको भी डाल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों उसमें नाइट्रोजन वगैरह होते हैं, तो सर्दियों में वो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि गर्म होती है नीम सरसों की खली, गर्म होती है, उसको ज़्यादा भी सर्दियों में बहुत अच्छा रहता है। अगर गर्मियों में डालेंगे तो दोस्तों पत्तियां जल जाएगी, पौधा भी जाने कैसे हो जाए, तो सर्दियों में बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है नीम खली का। और तीसरा है दोस्तों गोबर की खाद। तो दोस्तों गोबर तो ऐसे भी मिल जाता है, खाद वगैरह गांव में तो कुछ कमी होती नहीं है गोबर की। ये देख सकते हो आप मेरे इधर ढेर हुआ हुआ है, यहाँ पर ढेर कर रखा है मैंने गोबर की खाद का, ये देखो।
तो इसको भी डाल सकते हैं, मैं डालता ही रहता हूँ दोस्तों इसमें पौधे में। नीम खली की तो मेरे को ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि नीम खली तो हमारे ऊपर ही नीम का पेड़ है, तो इससे ही नीचे पत्तियाँ गिरती है और खाद बन जाती है, देख सकते हो आप। तो इसको है ना सर्दियों में बहुत बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। देखो मेरे नीचे नई नई ब्रांच है, तो दोस्तों अभी इसकी कटिंग भी नहीं कर सकते, क्योंकि कटिंग करेंगे तो कटिंग से नई नई ब्रांचें नहीं निकलेगी, क्योंकि अभी सर्दियों में डोरमेंसी में चला जाता है पौधा ठंड में, तो इससे वह नई ब्रांचें भी नहीं बनती, ग्रोथ रुक जाती है पौधे की। तो अभी हम कटिंग नहीं करेंगे। कटिंग करने का सबसे बढ़िया टाइम होता है या तो गर्मी या फिर बरसात दोस्तों। ये देख सकते हो आप इसके कैसी नई नई ब्रांचें निकली और पत्तों में भी बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो ये है ना, किसी ने मेरे को मतलब उनके बड़ा लगा हुआ था तो बीज नीचे गिरे ना, तो वहाँ पे उगा था पौधा, तो वो पौधा दिया था एक, तो वो हमने लगा दिया। और ये देख के मेरे भी आ गए बीज, जब ये पकेंगे तो इससे हम नए पौधे तैयार करेंगे और फिर किसी और को दे देंगे, क्योंकि ये हमारा प्लांट बहुत अच्छा है। देख सकते हो आप कितना घना है, बहुत बड़ा हो जाता है ये दोस्तों। तो मैं इसकी कटिंग भी नहीं करता क्योंकि मेरे को अच्छा नहीं लगता कटिंग करते, खाली खाली पौधा लगता है। अगर गमले में तो गमले में ज़रूर करनी पड़ती है कटिंग, क्योंकि घर में गमले में दोस्तों उसकी ज़्यादा जड़ें भी नहीं मार सकती, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा होता है, तो उसके है ना कटिंग कर देंगे तो नई नई ब्रांच निकलेगी। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने पौधे की निराई गुड़ाई भी कर दी। ये देखिए नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की मिट्टी नीचे, और खाद तो मैंने डाल ही रखी थी, अभी थोड़े दिन पहले डाली थी। ये देख सकते हो आप, ये नीम की पत्तियां हैं, तो इनको डाल देता हूँ ऐसे, तो जड़ों में फंगस वगैरह नहीं लगेंगे। ये देख सकते हो आप, ये नीम की टहनियाँ, छोटी छोटी टहनियाँ, ये सब है ना गल के तैयार हो गई दोस्तों। यहाँ पर पानी डालता हूँ ना तो उसमें गली गल गई है, ये देख सकते हो आप। तो ये इससे ना पौधे को अच्छे पोषक तत्व मिलेंगे और जड़ों में फंगस भी नहीं लगेगा दोस्तों। ये देख सकते हो, ये हमारा पौधा। तो दोस्तों एक दो दिन से ना हमारे नीम के पौधे पर है ना बगुले बैठने लग गए ऊपर। तो ये देखिए बगुले की फीटे, तो मैं ना भगा भी देता हूँ। जब मैं यहाँ पूजा करने आता हूँ ना भोले बाबा पर जल चढ़ाने, तब बैठते हैं वह, तो उनको भगा देता हूँ, नहीं तो है ना दोस्तों पूरे पौधे की पत्तियाँ ख़राब कर देते हैं। ये देख सकते हो आप। तो इससे पौधे को नुकसान पहुँचेगा दोस्तों, पौधा अपना भोजन नहीं बना पाएगा, इस वजह से ना मेरे को भगाने पड़ते हैं। ये देख सकते हो इस पर एक कुछ मेरे को दिखा, ये देख सकते हो, ये जाने किसके अंडे हैं, मकड़ी वकड़ी के होंगे। देख सकते हो कितने सारे दोस्तों, तो लगे रहने देते हैं बेचारे को, कहीं कहीं पर तो अंडे देंगे। तो ये देख सकते हो आप। तो ये देख के हमारा, मेरे से बड़ा तो नहीं है लेकिन मेरे गर्दन तक है ये, तो देख सकते हो कितना बड़ा हो गया। दो तीन साल का प्लांट है दोस्तों ये, दो तीन साल हुए हैं उसको, इसको लगाए हुए, ये देख सकते हो।
और देख सकते हो इसकी ग्रोथ भी अच्छी है। तो मैं इसमें यूज करता हूँ गोबर की खाद और ये नीम की पत्तियाँ डाल देता हूँ, क्योंकि मैं नीम की खली वली नहीं खरीदता, हमारे यहाँ पर ही है। तो मेरे को जिसमें भी डालनी होती है तो नीम की पत्तियों को सुखो के बारीक चूर्ण बना के या तो मिक्सी जार वार में पीस लो, ऐसे पीस के या फिर ऐसे ही हाथ से मसल के इसमें डाल देता हूँ। ये देख सकते हो आप। तो ये है हमारा आज का पौधा दोस्तों, कड़ी पत्ता। तो ये है ना सभी के घरों में लगा होता है दोस्तों, बहुत से घरों में लगा होता है, बहुत से में नहीं भी होता। तो दोस्तों इसको डालने पर सब्जियों का स्वाद ही चेंज हो जाता है दोस्तों। आपने देखा होगा खड़ी में पोहे, खमन ढोकला जो भी बनाते हैं सब में डालते हैं चटनी वगैरह में। तो इससे ना खुशबू भी अच्छी आती है, अलग ही खुशबू आती है और स्वाद भी चेंज हो जाता है। ये देखिए कैसी ग्रीन ग्रीन सी फ्रेश पत्तियाँ हैं दोस्तों, इसके नई नई ग्रोथ शुरू हुई है हमारे। तो ये देखिए, तो सर्दियों में ग्रोथ रुक जाती है, तो अभी इतनी सर्दियाँ नहीं है दोस्तों। जब ज़्यादा सर्दी पड़ेगी तो ये जैसा का जैसा ही रह जाएगा, नहीं तो बढ़ेगा नहीं घटेगा। ये देख सकते हो अभी तो इसकी ग्रोथ चल रही है, नई नई पत्तियाँ निकल रही है। ये देख सकते हो, ये देखो कितनी सुंदर सुंदर नई नई पत्तियाँ हैं। तो दोस्तों इसकी कटिंग भी मत करना अभी, क्योंकि अभी कटिंग करोगे तो इसकी ग्रोथ नहीं होगी। मैं भी नहीं कर रहा, मैं तो करता ही नहीं हूँ। मैं तो जब ये बीज आते हैं इसके तो इसको अलग कर देता हूँ। मैंने एक रखा है भाई, बीज हो जाएंगे तो इसको लगा के देखेंगे, देखे पौधे उगते नहीं उगते, अगर उग जाएंगे तो दे देंगे किसी को, नहीं तो अपन ही लगा लेंगे। इस वजह से ये एक रखा, नहीं तो बहुत सी जगह आए थे तो मैंने अलग कर दिए, सब हटा दिए, फूल ही आए थे। जैसे नीम के पौधे के फूल आते हैं ना, वैसे फूल आए थे इसके, तो वो सब अलग कर दिया। तो दोस्तों ध्यान देना, ज़्यादा पानी मत डालना, मिट्टी सूखी रहे तो पानी डालना। देख सकते हो आप ये मेरा पौधा, तो इसकी मिट्टी अभी गिल्ली है, मैंने निराई गुड़ाई की तो नीचे से गिल्ली निकली, तो मैं इसमें पानी नहीं दूंगा, बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। अगर हम ज़्यादा पानी देंगे दोस्तों तो फंगस लगने के चांस ज़्यादा होंगे और फंगस लग जाएंगे जड़ों में, तो पौधा हमारा सूख जाएगा, पत्तियां पीली पड़ जाएगी। ये देख सकते हो आप, देखो तो ये हमारे खलिहान में लगा हुआ है दोस्तों। अगर पोट में लगा हुआ होता तो इतना बड़ा नहीं होता, लगा होता है बड़े बड़े पोटों में बड़ा हो जाता है दोस्तों। तो ये हमारे नीचे लगा रखा है, मेरे को पता था कि ये बहुत बड़ा होता है, पेड़ भी बन जाता है जब ज़्यादा टाइम हो जाता है इसको लगाए हुए, तो ये एक पेड़ की तरह हो जाता है, ज़्यादा बड़ा तो नहीं, मतलब छोटे पेड़ की तरह हो जाता है। और गमलों में हो तो गमलों में दोस्तों इसको धूप में ज़रूर रखना, पूरे दिन की धूप मिले इसको। हमारे तो देखिए अभी आ रही है धूप, ये देखिए। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। और ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक राधे राधे, जय श्री कृष्णा। ये देखो।